नमश्का दोस्तों स्वागते हैं आपका मेरे यूट्यूब चैनल तो दोस्तों फिल्म फाइटर की नए रिलीज डेट के साथ एक टीजर भी शेयर किया गया है और इस फिल्म में नए एक्टर का नाम का खुलासा भी हुआ है बता दे फिल्म फाइटर में दिगज अबिनेता अनिल गपूर में अजर आएंगे बॉलिवूड की सूपर हीरो रित्यू क्रोचन और अधीपी का पादुकुन स्टार फिल्म फाइटर बन कर तियार हो गई है फिल्म 26 जनवरी को 2023 को रिलीज होनी थी लेकिन अब फिल्म के रिलीज डेट को बदल कर अगले साल 28 स्टंबर को रिलीज किया गएगा जिसका करण है 25 जनवरी 2023 को शारू खान की मुच वेटर फिल्म पठान रिलीज हो रही है सिदार तनन्द पठान और फाइटर दोनों को ही डारेक्ट कर रहे है रिती के साथ बैंग बैंग और वार के बादे ये तीसरी बार उनके साथ काम कर रहे है फिल्म फाइटर की नए रिलीज डेट के साथ एक टीजर भी शेयर किया गया है इस फिल्म में नई एक्टर के नाम का भी खुलासा हुआ है फिल्म फाइटर में दीगे जबनेता अनिल कपूर भी होंगे टीजर शानदर म्यूजिक और फिल्म के नाम से शुरू होता है किसमें गन फाइर की धहमाकेदर आवाजे भी है फिल्म में इसकी कास्ट रितिक रोशन और दीपिका पद्गों और निल कपूर के नाम के साथ शुरू होता है बता दे रितिक और दीपिका स्टार फिल्म फाइटर हिंदी सिनमा की पहली ऐसी फिल्म है जिसमें एरियल एक्षन देखने को मिलेगा फिल्म की स्टोरी एक मीशन पर अधारीत होगी ठीक उसी तरह जिस तरह हॉलिवर्ड स्टार टॉम क्रूज की फिल्म मीशन इंपॉसिबल की थीम है बता दे सिदार्थ नंद इन दिनों शारू खान स्टारर मच्विटर्ड फिल्म पढ़ान की शूटिंग के लिए स्पेन में है फिल्म में दीपिए गाबाद को और जोन अबराहम भी एहम रोल में नज़र आएंगे ये पहली बार होगा जब सिनमाई परदे पर शारू को और जोन को एक साथ देखा जाएगा तो देखना दल्चस पोगा की बॉक्स ओफिस पर ये फिल्म कितना कारोबार करती है आपकी क्या रहा है कमेंट करके जुरू बताएं साथ इस वीडियो को लाइक करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें मैं ऐसे तरह की लेटास अब डेट देता रहता हूं मिलूंगा नेक्स्ट वीडियो में जय हिन